ओके गाइस, तो सैमसंग ने रिलीज़ कर दिया एफ सिक्सटी टू डिवाइस के लिए one U I five point one की अपडेट। जी हाँ गाइस, सैमसंग ने ऑफिशियली एफ सिक्सटी टू के लिए फाइव पॉइंट वन की अपडेट जो है ना वो रिलीज़ कर दी है। तो आज की इस नई वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ इस अपडेट के बारे में, क्या कुछ इंप्रूवमेंट्स और फीचर्स के साथ अपडेट रिलीज़ किया गया है। एक्जैक्टली मैं आप लोगों को एक एक फीचर्स जो है वो एक्सप्लेन करके बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो अगर आप लोगों के पास एफ सिक्सटी टू का डिवाइस है तो इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा और वीडियो में कुछ भी पसंद आती हो तो एक लाइक कर दीजिएगा। साथ ही साथ चैनल पे पहली बार विजिट किया हो तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, जैसा कि आप लोग होम स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि सैमसंग ने officially F sixty two device के लिए जो है ना वो one U I five point one की अपडेट रिलीज कर दी है। बात करें इसके अपडेट फाइल के बारे में तो one thousand two hundred eighty two point zero seven M B की हमें अपडेट फाइल देखने के लिए मिल जाती है। वन फरवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच इंक्लूड किया गया है। साथ ही साथ ये अपडेट जो है ना वो इंडिया के लिए रिलीज किया गया है। गाइस, इस अपडेट के अंदर हमें one U I five point one include देखने के लिए मिल जाती है। तो जाहिर सी बात है काफी सारे फीचर्स जो है ना वो इस अपडेट के अंदर इंक्लूड किए गए। वैसे अगर हम बात करें फीचर्स के बारे में कि क्या क्या फीचर्स के साथ अपडेट जो है वो रिलीज किया गया है, तो जैसा कि आप लोग होम स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि कुछ इस प्रकार से आप लोगों को न्यू न्यू बैटरी विजिट जो है वो देखने के लिए मिल जाएगी one U I five point one के अंदर, जो कि काफी कूल कूल सी बैटरी विजिट यहाँ पे इंक्लूड किए गए हैं। आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे वॉच का कुछ इस प्रकार से आप लोगों को बैटरी के आइकन देखने के लिए मिलेंगे, स्मार्टफोन का कुछ इस प्रकार से आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। तो कुछ इस एंगल का जो है ना वो बैटरी विजिट आप लोगों को यहाँ पे इंक्लूड देखने के लिए मिल जाती है, जो कि काफी कूल कूल से बैटरी विजिट यहाँ पे इंक्लूड किए गए हैं one U I five point one के अंदर। अगला फीचर हमें सेटिंग के अंदर देखने के लिए मिल जाती है। Then यहाँ पे सेटिंग में जाएंगे, उसके बाद मोड्स एंड रूटीन के अंदर जाएंगे तो गाइस यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आप लोगों को सेक्शन देखने के लिए मिल जाएगी, जिसमें गाइस स्लीप, ड्राइविंग, एक्सरसाइज ये सभी फीचर्स आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगी। बेसिकली आप लोग अपने अकॉर्डिंग जो है ना वो यहाँ पे टाइमिंग सेट कर सकते हो स्लीपिंग की, ड्राइविंग की, एक्सरसाइज की, जो कि आप लोगों के लिए काफी हेल्पफुल हो सकता है। बेसिकली टाइम टू टाइम आप लोग यहाँ पे ये सभी को फॉलो कर सकते हो, बेसिकली रिंगटोन सेट कर सकते हो। Then यहाँ पे एक तरीके से कह सकते हो ना कि ये एक अलार्म की तरह जो है ना वो यहाँ पे वर्क करने वाला है। अगला फीचर जो आप लोगों को यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाला वो भी सेटिंग के अंदर देखने के लिए मिल जाती है। Then यहाँ पे सेटिंग के अंदर जाएंगे, फिर एडवांस फीचर्स में जाएंगे। एडवांस एडवांस फीचर्स में जाने के बाद आप लोगों को कुछ इस प्रकार से यहाँ पे नीचे के साइड में जो है ना वो स्क्रीनशॉट एंड स्क्रीन रिकॉर्डर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगी। Then यहाँ पे उस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हो यहाँ पे कि कुछ यहाँ पे ऑप्शन इंक्लूड किए गए, जैसे कि सेल्फी वीडियो साइज आप लोग यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग जो है ना वो स्मॉल और लार्ज सेट कर सकते हो। साउंड की क्वालिटी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, वीडियो की क्वालिटी यहाँ पे आप लोग अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। साथ ही साथ वो फाइल किसी को शेयर करने के बाद जो है ना वो ऑटोमेटिक डिलीट होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए, वो भी यहाँ पे आप लोग सेटिंग कर सकते हो, जैसा कि आप लोग यहाँ पे होम स्क्रीन पे देख पा रहे होगे। तो कुछ इस प्रकार की फीचर आप लोगों को one U I five point one के अंदर जो है ना वो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है, जो कि ये भी एक काफी कूल सा फीचर आप लोगों को इस अपडेट के अंदर जो है ना वो इंक्लूड देखने के लिए मिल जाती है। अगला फीचर हमें गैलरी के अंदर देखने के लिए मिल जाती है। कुछ इस प्रकार का फीचर्स यहाँ पे देखने के लिए मिलती है ना, यहाँ पे कोई भी फोटो हम लोग क्लिक किए then यहाँ पे उसकी ए टू जेड इन्फॉर्मेशन पानी है ना कि हाँ कि कौन सी डेट को हमने फोटो क्लिक किए, कौन सी टाइमिंग के साथ हमने फोटो क्लिक किए, ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आप लोगों को कुछ इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाएगी। जैसा कि आप लोग होम स्क्रीन पे देख पा रहे होगे, इसके लेआउट को चेंज करने की कोशिश की गई है। कुछ खास चेंजेस जो है ना वो हमें देखने के लिए नहीं मिलती है, बट छोटे मोटे इंप्रूवमेंट्स यहाँ पे किए गए हैं। साथ ही साथ गैलरी के अंदर ही आप लोगों को जो है वो एडिटिंग टूल्स में कुछ चेंजेस देखने के लिए मिल जाती है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे होम स्क्रीन पे देख पा रहे होगे, कुछ नए नए फिल्टर्स इंक्लूड किए गए हैं, छोटे मोटे टूल्स जो है ना वो यहाँ पे इंक्लूड किए गए one U I five point one के अंदर। तो ये फीचर्स भी आप लोगों को जो है ना वो गैलरी के अंदर इंक्लूड देखने के लिए मिल जाती है। अगले फीचर के बारे में बात कर ले तो अगला फीचर हमें पी I P mode देखने के लिए मिल जाती है, यानी कि पिक्चर इन पिक्चर मोड की फीचर जो है ना वो one U I five point one के अंदर हमें इंक्लूड देखने के लिए मिल जाती है, जो कि यहाँ पे क्रोम हो गया, यूट्यूब हो गया, ये सभी में वर्क करने वाला है। बेसिकली मैप्स हो गया, इसके अंदर भी वर्क करने वाला है पी I P mode. Basically क्या है ना कि आप लोग वीडियो प्ले कर सकते हो, then यहाँ पे वीडियो प्ले के साथ साथ जो है ना वो कोई भी अदर काम कर सकते हो, जैसे कि कुछ भी कैलकुलेट करना है तो then यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हो, गूगल यूज कर सकते हो, पी I P mode को इनेबल करके वीडियो भी देख सकते हो, अपना काम भी कर सकते हो। तो ये फीचर काफी कमाल की आप लोगों को one U I five point one के अंदर इंक्लूड देखने के लिए मिल जाती है, जैसा कि आप लोग होम स्क्रीन पे देख पा रहे होगे। अगला फीचर हमें गैलरी के अंदर देखने के लिए मिल जाती है, जो कि ऑब्जेक्ट इरेजर का फीचर आप लोगों को देखने के लिए मिल जाती है। गाइस मुझे पता है कि यहाँ पे one U I five point O या फोर पॉइंट ओ के अंदर भी हमें ऑब्जेक्ट इरेजर की फीचर देखने के लिए मिल जाती थी, बट गाइस उसमें क्या होता था ना कि हमें खुद से इरेज करना पड़ता था, लेकिन यहाँ पे फाइव पॉइंट वन के अंदर ए आई इरेजर इंक्लूड किया गया है। जी हाँ गाइस, यानी कि मैं आप लोगों को समझाना चाहूँ तो क्या है ना कि अब यहाँ पे ए आई के थ्रू जो है ना कोई भी ऑब्जेक्ट को इरेज किया जाएगा। जी हाँ गाइस, कोई भी ऑब्जेक्ट को then आप सेलेक्ट करोगे, सिर्फ क्लिक करोगे, फिर ऑटोमेटिक जो है ना वो इरेज हो जाएगा, चाहे वो बैकग्राउंड इरेज करना हो या फिर से कोई भी ऑब्जेक्ट को इरेज करना हो। लाइक यहाँ पे टेबल पे कुछ भी रख दो, टेबल पे कोई एक डब्बा ही है चाहे कुछ भी है, then यहाँ पे उसे इरेज करना है तो उस पर क्लिक कर दो, then वो ऑटोमेटिक काफी अच्छे तरीके से इरेज कर देगा। या फिर से किसी पिक्चर के बैकग्राउंड को इरेज करना है तो एक क्लिक में आप लोगों को काफी अच्छे तरीके से पिक्चर के बैकग्राउंड को यहाँ पे ए आई जो है वो इरेज करने वाला है। नेक्स्ट फीचर हमें सैमसंग हेल्थ में देखने के लिए मिल जाएगी। जैसा कि आप लोग होम स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, बॉडी कॉम्पोजिशन का फीचर आप लोगों को यहाँ पे सैमसंग हेल्थ में देखने के लिए मिलने वाली, जो कि अपने वेट वेट को पता कर सकते हो फोन के थ्रू ये। और यहाँ पे हार्ट रेट मॉनिटर भी आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगी, यानी कि एक मिनट में आप लोगों का हार्ट जो है ना वो कितने बार बीट कर रहा है वो आप लोग यहाँ पे पता कर सकते हो फोन से। गाइस यहाँ पे काफी एक्यूरेटली आप लोगों को बताता है ये फोन मॉनिटर करके। ऐसा नहीं मैं कहूंगा कि हाँ कंफर्मली जो है वो एक्यूरेट देखने के लिए मिल जाती है, बट काफी हद तक जो है ना वो एक्यूरेट यहाँ पे बताता है, जो कि एटलीस्ट ठीक ठाक आप लोग यहाँ पे कह सकते हो। अगला फीचर आप लोगों को यहाँ पे हेल्थ के अंदर ही देखने के लिए मिल जाती है, जो कि साइकिलिंग, जब भी आप लोग यहाँ पे साइकिलिंग करोगे तो कितने टाइम तक आप लोगों ने साइकिलिंग की, ये सभी इन्फॉर्मेशन आप लोग यहाँ पे ले सकते हो। ब्लड शुगर का ऑप्शन आप लोगों को देखने के लिए मिल जाती है, बी पी ब्लड प्रेशर का ऑप्शन आप लोगों को देखने के लिए मिल जाती है, स्लीप मोड आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगी। जी हाँ गाइस, यहाँ पे स्लीप मोड इनेबल करके आप लोग यहाँ पे स्लीपिंग कर सकते हो, जो भी काफी अच्छी फीचर से कह सकते हो। Then यहाँ पे स्टेप काउंटर भी आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगी। Then यहाँ पे आप लोग स्टेप काउंटर स्टार्ट करोगे, उसके बाद जितने भी आप लोग यहाँ पे रन करने वाले हो या चलने वाले हो, स्टेप चलने वाले हो, तो वो है ना वो आपका डिवाइस काउंट करके बताएगा और काफी एक्यूरेट यहाँ पे पहले के मुकाबले से किया गया है। अगला फीचर जो है ना वो हमें नोटिफिकेशन के अंदर देखने के लिए मिल जाती है। समथिंग समथिंग चेंजेस जो है ना वो नोटिफिकेशन के अंदर की गई है, जो कि आप लोगों में स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। साथ ही साथ नोटिफिकेशन पैनल के अंदर ही जो है ना वो एक अलग से टॉगल बनाया गया। जब हम कोई भी म्यूजिक जो है ना वो प्ले करते हैं ना तो वो अलग से ही टॉगल्स में आप लोगों को कुछ इस प्रकार से म्यूजिक जो है वो प्ले होने लगेगा, जैसा कि आप लोग होम स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। और गाइस म्यूजिक को यहाँ पे पॉज करते ही वो टॉगल्स जो है ना वो ऑटोमेटिक कह सकते हो कि साउंड में, ब्लूटूथ में, वाईफाई में, फिर से कह सकते हो कि नेटवर्क में सिम वाले जो होते हैं तो इसमें शो करने लगेगा। और जैसे भी आप लोग यहाँ पे म्यूजिक प्ले करोगे तो कुछ इस प्रकार से आप लोगों को अलग से सेक्शन बन जाएगा, जो कि काफी कूल सा नोटिफिकेशन पैनल हमें देखने के लिए मिल जाती है। अगला फीचर हमें विजिट के अंदर देखने के लिए मिल जाती है। One U I five point one के अंदर कुछ न्यू न्यू से विजिट जो है ना वो इंक्लूड किए गए, जैसा कि आप लोगों को होम स्क्रीन पे देख पा रहे होगे कि गैलरी के विजिट को भी यहाँ पे आप फोन के होम स्क्रीन पे सेट कर सकते हो, जो कि काफी कूल से लुक या हमारे डिवाइस को है ना वो प्रोवाइड कराता है। अगला फीचर हमें वॉलपेपर के अंदर देखने के लिए मिल जाती है। गाइस यहाँ पे वॉलपेपर सेक्शन को कुछ यहाँ वहां किया गया, वॉलपेपर को ऊपर से नीचे किया गया और मे भी दो तीन वॉलपेपर भी जो है ना वो न्यू न्यू हमें one U I five point one के अंदर इंक्लूड देखने के लिए मिल जाती है। नेक्स्ट फीचर हमें कलर पैलेट के अंदर देखने के लिए मिल जाती है। गाइस यहाँ पे कलर पैलेट के वे को यहाँ पे चेंज करने की कोशिश की गई है। समथिंग समथिंग चेंजेस यहाँ पे कलर पैलेट के अंदर भी देखने के लिए मिल जाती है, जो कि one U I five point one के अंदर हमें इंक्लूड देखने के लिए मिल जाती है। तो गाइस इन्हीं कुछ फीचर्स के साथ जो है ना वो अपडेट को रिलीज किया गया। गाइस मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि छोटे मोटे फीचर्स और भी काफी सारे आप लोगों को जो है ना वो इंक्लूड देखने के लिए मिलेगी, जैसे कैमरे के अंदर भी काफी अच्छी ऑप्टिमाइजेशन किए गए हैं, फाइल मैनेजर हो गया और भी सैमसंग के जो कुछ ऑफिशियल एप्लीकेशन है ना उसके अंदर भी हमें चेंजेस देखने के लिए मिलती है। छोटे मोटे से चेंजेस आप लोगों को ऑब्वियसली देखने के लिए मिल जाती है। तो वो सभी फीचर्स के साथ जो है ना वो अपडेट यहाँ पे रिलीज किया गया, जो कि आप लोग रेगुलर लाइफ में फोन यूज करोगे ना तो डे बाय डे आप लोगों को एक एक फीचर्स जो है वो पता लगने वाला है। तो आज के इस वीडियो में यही कुछ इन्फॉर्मेशन थी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर जरूर कर देना, साथ ही साथ चैनल पे पहली बार विजिट की हो तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।